Namaskaar Dosto, स्वागत है आप सभी का Easy naukri चैनल पर। मैं हूं हेमंत भारद्वाज और आपकी RRB NTPC की लगातार क्लासें चली जा रही हैं। आज है लेक्चर RRB NTPC test 5। चलिए बिना देरी करे स्टार्ट कर देता हूं। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने। तो फ्रेंड पहला जो क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे लंबी जो अस्थि है या बोन है वो कौन सी है? Largest bone in the human body कौन सी होती है फ्रेंड्स? चार ऑप्शन आपके सामने है, अल्ना, ह्यूमस, फीमर, टिबिया। ठीक है, ये फ्रेंड्स चारों ऑप्शन में आपने फीमर का तो नाम सुना होगा, बाकी का सुना होगा लेकिन कुछ ने नहीं भी सुना होगा। फ्रेंड्स ये मैं बता दूं, ये जो चारों ऑप्शन है ना, ये सारी बोन है। ठीक है, ऐसे ऐसे वैसे ऑप्शन मत समझना। चलिए इसका मैं आंसर बता दे रहा हूँ। इसका जो सही आंसर है वो है फीमर। ठीक है, मानव शरीर में सबसे लंबी बोन होती है या अस्थि होती है वो होती है फीमर। ठीक है, ये कहाँ पाई जाती है ये फ्रेंड्स अभी मैं फिगर दिखाऊंगा पूरा जूम करके। पहले मैं इसके साथ कुछ जानकारी दे दूं फीमर, फीमर की। ठीक है, तो इसे थिक बोन भी कहते हैं। ठीक है, जांघ की हड्डी भी कहते हैं। ठीक है, और इसकी सामान्यतः लंबाई पूछी जाती है कितनी होती है, तो फ्रेंड्स कितनी होती है, 19.9 लेंथ होती है इसकी इंच में। ठीक है, जनरली क्या है स्टूडेंट को पता है फीमर होती है मानव शरीर में, लेकिन अगर एग्जामिनर या एग्जाम में ये पूछ लिया कि इसकी कितनी लेंथ होती है तो स्टूडेंट कंफ्यूजन हो जाए, कंफ्यूज हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने बता दिया 19.9 इसकी लंबाई होती है, लेंथ होती है। ठीक है, चलिए अब मैं बता दूं, डी ऑप्शन से स्टार्ट करता हूँ, टिबिया। ठीक है, टिबिया मानव शरीर के कहाँ होती है, चलिए मैं जूम कर लेता हूँ फिगर को। ये मैंने जूम कर लिया। अब मैं बता दूं फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने बताया था फीमर जो मानव शरीर की सबसे बड़ी लंबी हड्डी होती है तो वो होती है फीमर, जो कि यहाँ स्थित होती है। इसके बाद आती है डी ऑप्शन, टिबिया पे जाएं तो टिबिया हमारे कहाँ होती है फ्रेंड्स, जो हमारी शिन बोन है, ठीक है, यहाँ स्थित, आप देख सकते हैं फिगर में, यहाँ स्थित होती है। ह्यूमस की मैं बात करूँ, जो हमारा बी ऑप्शन है ह्यूमस, तो ये हमारी कहाँ होती है, ये हमारी होती है फ्रेंड अपर आर्म में। ठीक है, ये अपर आर्म। ठीक है, बात करूँ हमारा जो ए ऑप्शन था अल्ना, ठीक है, ये हमारा कहाँ होता है, ये होता है फ्रेंड लोअर आर्म में। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं आप। अब मैं बता दूं फ्रेंड्स, मैं जूम आउट कर लेता हूँ। अब मैं बता देता हूँ फ्रेंड्स, सबसे बड़ी फीमर होती है। ठीक है, फीमर के बाद भी ये सबसे जो दूसरे नंबर की जो बड़ी लंबी जो हड्डी होती है, लंबी सॉरी बड़ी मैं गलत कह गया, लेकिन जो लॉन्गेस्ट बोन होती है ना दूसरे नंबर की फीमर के बाद जो आती है, तो वो कौन सी है, तो वो टिबिया आती है। जो डी ऑप्शन है ना वो टिबिया होती है। इसकी कम जो लेंथ होती है वो 16.9 इंचेस होती है। ठीक है, तो फ्रेंड ये ग्रंथि होती है, मैंने आपको जूम करके दिखा दी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन था हमारा फ्रेंड्स, पहले क्वेश्चन से मिलता जुलता है। तो दूसरा क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे लंबी और मजबूत बोन कौन सी है या अस्थि कौन सी है? तो पहले ही क्वेश्चन था फ्रेंड्स ये, लेकिन इसमें जो एक लाइन एक सेंटेंस और ऐड कर दिया था मजबूत, ठीक है, स्ट्रॉन्गेस्ट, तो कौन सी है? तो वो भी फीमर है। जांघ की हड्डी जो है सबसे मजबूत होती है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है, ठीक है। जैसे ऐसे पूछा गया था मानव शरीर में सबसे मजबूत हस्ती, अस्थि कौन सी होती है, तो वो फीमर होती है, ठीक है। आप भूलना मत, अलाना, टिबिया, ह्यूमरस मैंने बता दिया आपको डायग्राम में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरे नंबर का क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? ठीक है, सबसे बड़ी मैंने बता दी फीमर होती है, तो सबसे छोटी भी आपको पता होनी चाहिए। चलिए आप ऑप्शन से आपको पता लग जाएगा, टिबिया, जांघ की हड्डी, स्टेपीज या अल्ना, ठीक है। नाम सुना सा लग रहा है तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट है जो आपने सुना ही है नाम, ठीक है। स्टेपीज ये कहाँ होती है, आप डायग्राम जूम करके देख सकते हैं, ठीक है। ये स्टेपीज है जो ये है, ये सबसे छोटी हड्डी होती है फ्रेंड्स। ये कहाँ स्थित होती है? ये फ्रेंड्स कान में कान में स्थित होती है, ठीक है। और फ्रेंड इसकी मैं बता दूं, इसका जो मेज़र करते हैं, इसकी जो लेंथ होती है 2.6 से 3.4 mm होती है लेंथ, इतनी मानी गई है इसकी। और फ्रेंड इसका वेट भी बहुत कम होता है, दो से लेकर फ्रेंड ये होता है 4.3, किसमें नापते हैं, एम ए मिलीग्राम में, एम जी में, ठीक है। तो ये इससे कुछ जानकारियाँ थी जो आपको अच्छी लगी होंगी फ्रेंड्स। तो इसका जो सही आंसर था स्टेपिस, कान की सबसे छोटी हड्डियाँ होती होती है, ये मानव शरीर की सबसे छोटी भी हड्डी होती है स्टेपिस, याद रखिएगा। चलिए चौथे क्वेश्चन पे आ जाइए। चौथा क्वेश्चन क्या है फ्रेंड, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? हीमोलाइसिस, डायलिसिस, फाइब्रोलाइसिस या पैरालिसिस, ठीक है। आपको नाम सुना सा लग रहा होगा बी ऑप्शन, तो हाँ जी बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर है, बी डायलिसिस। फ्रेंड डायलिसिस के माध्यम से खून का शुद्धिकरण, जो खून के जो ब्लड प्योरीफाई जो होता है ना, उस प्रक्रिया को हम डायलिसिस से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब मैं बता दूं फ्रेंड, जो खून के शुद्धिकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका कौन सा मानव शरीर का कौन सा ऑर्गन निभाता है, तो वो निभाता है फ्रेंड किडनी। किडनी के माध्यम से रक्त शुद्ध होता है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। तो किसके माध्यम से खून शुद्ध होता है, वो किडनी के माध्यम से। इसके अलावा फ्रेंड्स लिवर, स्प्लीन या स्प्लीन या तिल्ली कहते हैं हिंदी में, ठीक है, और आपका लंग्स हो गया, ठीक है, ये भी खून को शुद्ध करते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस जो करता है वो किडनी करता है, ठीक है। सबसे पहले किडनी ही करता है खून का शुद्धिकरण ढंग से। अब मैं बता दूं फ्रेंड डायलिसिस क्या होता है। डायलिसिस फ्रेंड जैसे कि कोई <clears throat> व्यक्ति है, किसी की किडनी अगर फेलियर हो जाए तो उसे डायलिसिस, ठीक है, हॉस्पिटल में ले जाके डायलिसिस करके उसकी जो कृत्रिम तरीके से, यानी कि डायलिसिस के डायलिसिस के फ्रेंड्स जो अंदर टाइप्स होते हैं ना, हीमोलाइ डायलिसिस, ये गलत लिख गया, हीमोलाइसिस लिख गया, इसका जो सही ऑप्शन होगा हीमोडायलिसिस। इसके अंदर क्या होता है फ्रेंड्स, कृत्रिम आर्टिफिशियल किडनी लगाते हैं और उसके माध्यम से खून का शुद्धिकरण करते हैं खून का, ठीक है। कैसे करते हैं फ्रेंड, जैसे कि मैंने बताया, जैसे किडनी किसी की फेलियर हो या खून शुद्ध नहीं कर रहा हो तो उसको आर्टिफिशियल हीमो हीमोडायलिसिस पर रखते हैं और आर्टिफिशियल किडनी से उनका रक्त शुद्धिकरण करा जाता है। तो ये हो गई, ये डायलिसिस का ही प्रकार होता है जो हमारा ए ऑप्शन है हीमोडायलिसिस। तो इसका जो सही आंसर होगा डायलिसिस, ठीक है। इसी के माध्यम से खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। तो पांचवा क्वेश्चन आपके सामने आ गया फ्रेंड, जनरली क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ग्रुप डी में आया हुआ है रेलवे के। जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसका रक्तदाब क्या हो जाता है, घट जाता है, बढ़ जाता है, उतना ही रहता है, बदलता रहता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है फ्रेंड्स घट जाता है, जो रक्तचाप होता है फ्रेंड्स। अब जैसे कितना होता है नॉर्मल, 120 बाई 80, ठीक है, ये होता है फ्रेंड। इसे कहते हैं हम सिस्टोलिक और इसे कहते हैं हम डायस्टोलिक, ठीक है। ये एम जी, आपने एम जी भी सुना होगा, ये एम जी पारे को, सॉरी एच जी, एच जी पारे को डिनोट करता है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये सामान्यतः 120 बाई 80 ये सामान्यतः मनुष्य का रक्तचाप होता है, ठीक है। और इसे किससे नापते हैं ये भी पूछा जाता है, स्पिग्नोमैनोमीटर होता है, उससे इसका मापन करते हैं रक्तदाब का, ठीक है, या रक्तचाप मापी कहते हैं हिंदी में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आ जाता है, इस बार यूपी में एक परीक्षा हुई थी, यूपी हाई कोर्ट एआरओ की, उसमें पूछा गया था ये क्वेश्चन। तो कहीं ना कहीं जितने भी मैं क्वेश्चन लेता हूँ सारे ही कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, चाहे वो रेलवे हो या एसएससी की परीक्षा हो या फिर स्टेट्स की परीक्षा हो। तो खगोलीय पिंड संबंधी ज्ञान को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन है, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोलॉजी, अकॉस्टिक, एग्रोनॉमी। क्या कहते हैं फ्रेंड? चलिए इसका जो सही आंसर मैं बता दूं तो इसे कहते हैं फ्रेंड खगोल शास्त्र या एस्ट्रोनॉमी। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहता है। ये फ्रेंड्स इसमें खगोल शास्त्र में जो पृथ्वी के अंतर्गत या पृथ्वी या उसके वायुमंडल के बाहर जो होने वाली जो घटना होता है उनका अवलोकन किया जाता है एस्ट्रोनॉमी के अंदर, ठीक है। अब मैं बात करूं एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी क्या होती है आप जानते हैं। एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी एक ज्योतिष होती है जो मनुष्य या पृथ्वी, ग्रह, तारों, नक्षत्र देख के उनके जो अशुभ प्रभाव होते हैं उसमें इसका अध्ययन किया जाता है एस्ट्रोलॉजी का, ठीक है। अब मैं बात करूं अकॉस्टिक क्या होती है फ्रेंड्स। अकॉस्टिक फ्रेंड्स एक फिजिक्स की ब्रांच होती है जिसमें जो ध्वनि तरंगें होती हैं आपकी, अपश्रव्य तरंगें होती हैं, पराश्रव्य तरंगें होती हैं, ठीक है। उनके जो ठोस द्रव गैसों में फ्रेंड्स जो होने वाली उनकी मैकेनिकल जो वेव्स होती है ना, उनका अध्ययन किया जाता है अकॉस्टिक के अंदर, ठीक है। बात करूँ मैं एग्रोनॉमी की, डी ऑप्शन जो है, एग्रोनॉमी क्या है फ्रेंड, पौधों से भोजन कैसे मिलता है या चारा कैसे बनाते हैं या तंतु की प्राप्ति के लिए जो साइंस का अध्ययन किया जाता है ना, वो एग्रोनॉमी में ही किया जाता है। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन सात आपके सामने है। तो सातवां क्वेश्चन है, किस राज्य को भारत का अन्न भंडार कहा जाता है? बिहार, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो तो सही आंसर क्या होगा? लेकिन जल्दबाजी में स्टूडेंट क्या करते हैं, उत्तर प्रदेश लगाते हैं, जो कि बिल्कुल ही गलत होता है, गलत होता है। और इसका जो सही आंसर है, मैं बता दूं, इसका जो सही आंसर है वो है पंजाब। पंजाब भारत का अन्न भंडार राज्य भी कहा जाता है। ये कृषि प्रधान राज्य है फ्रेंड्स पंजाब। यहाँ कम से कम गेहूं का उत्पादन 22% होता है फ्रेंड्स, और चावल का कम से कम 12% होता है। तो यहाँ पैदावार काफ़ी अच्छी है। इसी की दृष्टि से इसे देश की खाद्य टोकरी या भारत का अनाज भंडार भी कहते हैं, ठीक है। और मैं बता दूं फ्रेंड, पंजाब के बारे में बता दूं, पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। यहाँ की जो राजभाषा है ये पंजाबी है। अभी यहाँ के जो करंट जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है फ्रेंड्स अमरिंदर सिंह, जो कि कांग्रेस पार्टी के हैं। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं विजेंद्र पाल सिंह बदनौर, याद रखिएगा। ये करंट अफेयर की दृष्टि से महत्वपूर्ण है क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल कौन है, ठीक है। बात करूँ फ्रेंड्स मैं बिहार की, तो करंट बिहार की राजधानी पटना है और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं फागू चौहान, और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं करंटली वो हैं नीतीश कुमार, ठीक है। बात करूँ फ्रेंड उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। लखनऊ ही उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है, ठीक है, जनसंख्या में। और फ्रेंड उत्तर प्रदेश की जो अभी करंटली राज्यपाल हैं वो है आनंदीबेन पटेल, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो है योगी आदित्यनाथ, ठीक है। बात करूँ मैं राजस्थान की, आ जाइए। राजस्थान की मैंने बता दिया है, पहली वीडियो में बताया था, राजस्थान भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से पहला राज्य है, ठीक है। और ये फ्रेंड्स इसके जो गवर्नर हैं वो हैं कलराज मिश्र, और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं करंटली वो हैं अशोक गहलोत, याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पौधों का मुख्य प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस अंग कौन सा, ऑर्गन कौन सा है, ठीक है, जिससे पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं सूर्य की उपस्थिति में। चार ऑप्शन आपके सामने, स्तंभ, पुष्प, पत्ती, मूल, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता ही है सूर्य की रोशनी जो दिन के समय मिलती है पौधों को, और फ्रेंड कार्बन डाइऑक्साइड जो कि हवा से मिलती है पौधों को, और पानी भी, ये पानी जो लेते हैं पौधे वो फ्रेंड्स जो मिट्टी से प्राप्त करते हैं, ठीक है, पानी जो प्राप्त करते हैं। और आपको पता ही है, मैं पहले प्रकाश संश्लेषण डिफाइन कर देता हूँ। तो प्रकाश संश्लेषण ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पेड़ पौधे के जो पत्ते होते हैं उनके जो हरे भागों में, पत्तों में जो हरे भाग होते हैं उनमें छोटे छोटे छेद होते हैं, जिन्हें फ्रेंड्स क्या कहते हैं, स्टोमेटा, ठीक है।
स्टोमेटा कहते हैं। और स्टोमेटा की मदद से पौधे जो कार्बन डाइऑक्साइड है पौधे में, जो सी ओ टू है वो पौधे में दाखिल करते हैं, ठीक है। पौधे के जो सेल होते हैं उसमें छोटे-छोटे स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है, जिन्हें कहते हैं फ्रेंड क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। और जो क्लोरोप्लास्ट में ही उपस्थित होता है आपका क्लोरोफिल, मैंने बताया था पिछली वीडियो में क्लोरोफिल, ठीक है। क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है? मैग्नीशियम, याद रखिए एम जी पाया जाता है फ्रेंड्स। आपको फॉर्मूला बता दूं, फॉर्मूला भी कभी कभी पूछ लेते हैं, तो फ्रेंड फॉर्मूला है इसका six C O two plus twelve और एच टू ओ, और आपका निकलेगा यहाँ से फ्रेंड शुगर निकलेगा C six H twelve O six plus six O two और plus six H two O, तो ये आपकी रिएक्शन बन जाएगी, ठीक है। आपको पता ही होगा रिएक्शन के बारे में। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर होगा, इसका सही आंसर है पत्ती, ठीक है। जो प्रकाश संश्लेषण जो अंग होते हैं वो पत्ती होती हैं। पक-, पत्ती प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण करते हैं और सी ओ टू लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। नवा क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण पादप कोशिका का प्राणी कोशिका से पहचाना जा सकता है? प्राणी हो गई फ्रेंड, प्राणी जो कोशिका है वो एनिमल, अ, सेल होती है, तो उसमें जैसे पूछा इसमें प्लांट सेल और एनिमल सेल में क्या मतलब अंतर है, मतलब पहचाना जा सकता है जो दोनों में समान हो, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। चार ऑप्शन, हरित लवक, कोशिका वृद्धि, कोशिका झिल्ली या केंद्रक। तो इनमें से क्या समान है जो हम इन दोनों को समान रूप से देख सकते हैं? तो फ्रेंड सबसे पहले मैं बता दूं कोशिका भित्ति। मैं बात करूं सबसे पहले एनिमल सेल की, तो एनिमल सेल में जो पादप, सॉरी प्राणी कोशिका जो होती है उसमें कोशिका भित्ति नहीं होती, ठीक है, याद रखिएगा कोशिका भित्ति नहीं होती। और जो पादप कोशिका की बात करूं फ्रेंड, इसमें कोशिका झिल्ली उपस्थित होती है, ठीक है, इसमें होती है प्लांट में। अब मैं बात करूं फ्रेंड्स केंद्रक की, ठीक है, केंद्रक जो होता है कोशिका के मध्य में स्थित होता है, किसमें? एनिमल सेल में केंद्रक होता है, ठीक है, याद रखिएगा। और मैं बात करूं प्लांट में, प्लांट में जो पादप कोशिका होती है आपकी, इसमें भी केंद्रक होता है, यानी कि जो डी ऑप्शन है वो हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। अब मैं बात करूं फ्रेंड एनिमल सेल में कोशिका झिल्ली की, तो फ्रेंड कोशिका झिल्ली जो एनिमल सेल है या प्राणी कोशिका है, इसमें कोशिका झिल्ली होती है, ठीक है। और जो प्लांट सेल है या पादप कोशिका, उसमें कोशिका झिल्ली नहीं होती, याद रखिएगा, ठीक है। हरित लवक फ्रेंड्स जो जंतु कोशिका है उसमें हरित लवक नहीं पाया जाता, और जो पादप कोशिका है उसमें हरित लवक पाया जाता है, ठीक है। तो ये थे चार ऑप्शन के सॉल्यूशन।
सही है, इसका जो सही आंसर था नौवें क्वेश्चन का वो था केंद्रक। दोनों में केंद्रक उपस्थित होता है, इसलिए हम पादप कोशिका प्राणी कोशिका से पहचाना जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दसवां क्वेश्चन है, ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम में पूछा गया, group d हो या ntpc हो, दोनों में एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन और आया भी है। तो फिर अग्नि वलय की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? आपको पता होगा रिंग ऑफ फायर, जैसे इंग्लिश में हम कहते हैं रिंग ऑफ फायर कहाँ पाए जाते हैं, तो वो पाए जाते हैं फ्रेंड प्रशांत महासागर में। ठीक है, प्रशांत महा रिंग ऑफ फायर जो कि प्रशांत महासागर क्षेत्र में स्थित है फ्रेंड। इस क्षेत्र में काफ़ी फ्रेंड सक्रिय ज्वालामुखी है। ठीक है, एक्टिव वॉल्केनो है और यहाँ अक्सर फ्रेंड भूकंप वगैरह आते रहते हैं, ज्वालामुखी विस्फोट होते रहते हैं। और फ्रेंड इसमें जो प्लेट्स होती हैं, जो रिंग ऑफ फायर में पृथ्वी की जो प्लेट्स होती हैं और उनका हलचल टकराव होता है, जिसकी वजह से ये दुर्घटना प्रशांत महासागर में होती रहती है। इसलिए ही अग्निवलय की संज्ञा, रिंग ऑफ फायर की संख्या प्रशांत महासागर को दी गई है। ठीक है, और फ्रेंड एक और मैं बता दूं, प्रशांत महासागर की सबसे वर्ल्ड की सबसे गहरी ट्रेंच है जो कि मारियाना ट्रेंच कहते हैं। ठीक है, ये भी पूछा जाता है सबसे गहरी गर्त कौन सी है, तो वो प्रशांत महासागर की है मारियाना। ठीक है, याद रखिए मारियाना ट्रेंच। और सबसे बड़ा जो ओशियन है वो भी प्रशांत महासागर है वर्ल्ड का। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स ग्यारहवा ग्यारहवा क्वेश्चन क्वेश्चन है, अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह है? तो अगर आप अजमेर शरीफ गए होंगे तो आपको पता होगा। जी हाँ, इसका जो सही आंसर है वो है मोइनुद्दीन चिश्ती। सूफी मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में स्थित है। कभी-कभी स्टूडेंट जल्दबाजी में सलीम चिश्ती लगाए जाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। इसका जो सही आंसर है वो है मोइनुद्दीन चिश्ती। ठीक है, तो ये फ्रेंड अजमेर नगर में स्थित है, जो कि कहाँ पड़ता है अजमेर? राजस्थान में। ठीक है, और उनका मकबरा यहाँ स्थित है। बात करूँ मैं सलीम चिश्ती की, जो पहला ऑप्शन है सलीम चिश्ती, इनका मकबरा कहाँ है या इनकी जो टोम है वो कहाँ है? इनकी जो टोम है वो आप अगर फतेहपुर सीकरी अगर घूमे हो तो वहाँ आपको सलीम चिश्ती की मकबरा दिख जाएगा। वहीं इनकी दरगाह है सलीम चिश्ती की, कहाँ? फतेहपुर सीकरी में है, जो अकबर की राजधानी भी रही थी फतेहपुर सीकरी। ठीक है, अगला मैं बात करूँ बारहवां क्वेश्चन की, तो संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? आपको पता होगा भारत भारत जिस देश का गुलाम रहा तो वो है ब्रिटेन। यानी कि संविधान का जो सबसे पहले संकल्पना थी, एक एग्जाम में आया है, तो सबसे पहले उद्भव कहाँ हुआ? वो ब्रिटेन से ही चालू हुआ। मैं ब्रिटेन के बारे में बता दूं फ्रेंड, ब्रिटेन ब्रिटेन किन किन क्षेत्रों से मिलके बना है या किन किन कंट्रियों से मिलके बना है। ठीक है, आपका जो इंग्लैंड है, ठीक है, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, इसको क्या कहते हैं फ्रेंड? ब्रिटेन। ठीक है, इंग्लैंड, इंग्लैंड हो गया आपका, एक हो गया स्कॉटलैंड एस से और एक डब्ल्यू से हो गया वेल्स, ठीक है। ये मिलके बनते हैं ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है। अगर मैं इसमें नॉर्दर्न आयरलैंड जोड़ जोड़ दूँ, नॉर्दर्न आयरलैंड जोड़ दूँ तो ये बन जाएगा फ्रेंड पूरा यूके, याद रखिएगा। करंटली ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, अभी बने थे 2019 में। यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है बोरिस जॉनसन, ठीक है। हाई कोर्ट की परीक्षा हुई थी इलाहाबाद में, इलाहाबाद की अभी, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इंग्लैंड के अभी निर्वाचित प्रधानमंत्री कौन है, तो वो बोरिस जॉनसन है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा है, सोयाबीन में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, ये पूछ लिया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है लेग्यूमिन। सोयाबीन में लेग्यूमिन प्रोटीन पाया जाता है। लेग्यूमिन प्रोटीन उनमें पाया जाता है जो दलहनी फसलें होती हैं, जैसे दा जैसे दाल हो गई, तो इनमें कौन सा लेग्यूमिन प्रोटीन ही पाया जाता है, ठीक है। चौदहवां क्वेश्चन देख लेते हैं हम। सन चौदहवां क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है ये, इसलिए मैंने रखा अपने पेपर में। तो इसमें पूछा गया सलीम अली पक्षी विज्ञान एवं प्राकृतिक इतिहास केंद्र कहाँ स्थित है? कोयम्बटूर, बेंगलुरु, नई दिल्ली, देहरादून। तो कहाँ स्थित है फ्रेंड्स ये? तो इसका जो सही आंसर है वो है कोयम्बटूर, ठीक है। कोयम्बटूर में स्थित है सलीम अली पक्षी विज्ञान एवं प्राकृतिक इतिहास केंद्र, ठीक है। इसे फ्रेंड्स सलीम अली पक्षी सेंचुरी मत समझना, ठीक है, क्योंकि वो अलग है। जो सलीम अली पच्चीस, जो सलीम अली बर्ड सेंचुरी है ना, वो फ्रेंड पणजी में स्थित है, जो गोवा की राजधानी है, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पूछा है सलीम अली पक्षी विज्ञान एवं प्राकृतिक इतिहास केंद्र, जो कि कोयम्बटूर में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है आपके सामने, जैन धर्म और बौद्ध धर्म में क्या समानता आती है? आपने पढ़ी आपने पढ़ी होगी जैन धर्म बौद्ध धर्म के बारे में। तो फ्रेंड इन्होंने क्या किया था मैं बता दूं, दोनों ने जाति प्रथा का तो विरोध किया था, ठीक है, पहला, और इन्होंने दोनों ने पुनर्जन्म का सिद्धांत माना था, यानी कि दोनों विश्वास करते थे, जैन धर्म बौद्ध धर्म दोनों आत्मा के पुनर्जन्म में विश्वास करते थे, ठीक है। और दोनों ही ने धर्म का सत्य का प्रचार किया, ठीक है, और दो, दोनों ही धर्मों ने अहिंसा का भी प्रचार किया। तो इसका जो सही आंसर है वो है फ्रेंड आत्मा के पुनर्जन्म में विश्वास। तो दोनों ही ने दोनों ने पुनर्जन्म का सिद्धांत माना, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड मॉडर्न हिस्ट्री से, मोपला विद्रोह कब हुआ था? 1905, 1917, 1921, 1946। तो मोपला विद्रोह फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो है 1920, ठीक है। यहाँ 1921 है, लेकिन ये जो विद्रोह हुआ था एक साल में ही दबा दिया था अंग्रेजों ने, 1920 से 21 के बीच हुआ था। तो इसका जो सही आंसर होगा 21। अगर यहाँ 20 भी होता ना तो 1920 भी सही होता। तो फ्रेंड मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? ये हुआ था केरल के मालाबार क्षेत्र में, यानी कि मालाबार क्षेत्र में आपने पश्चिम घाट सुना होगा, वहीं वही मालाबार क्षेत्र होता है।
तो फ्रेंड्स यहाँ क्या हुआ था, मोपलाओं ने विद्रोह कर दिया था अंग्रेजों के खिलाफ, जिसमें फ्रेंड्स महात्मा गांधी, शौकत अली, मौलाना और अबुल कलाम आज़ाद जैसे नेता मोपला विद्रोहियों के साथ थे और अंग्रेजों में अंग्रेजों के साथ विद्रोह हुआ था इनका मोपला विद्रोह, जो कि 1920-21 के बीच हुआ था। याद रखिएगा, ये पूछा जाता है एक नंबर में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन मिसलिनियस बेसिस है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं ज़्यादा क्वेश्चन एमसीक्यू में कवर नहीं कर पाऊंगा, ऐसे आपको ज़्यादा अच्छे से समझा सकता हूँ। तो चलिए, प्रसिद्ध चार मीनार कहाँ स्थित है ये पूछा जाता है एग्जाम में, और ये भी पूछा जाता है ये किसने बनवाया था चार मीनार। तो ये चार मीनार हैदराबाद में स्थित है आंसर में, और इसका ये बनवाया था फ्रेंड मोहम्मद कुली कुतुब शाह, ठीक है, और हैदराबाद जो कि तेलंगाना की राजधानी है, याद रखिएगा। अगला सत्रहवां देखते हैं, बंगाल में पाल वंशों का जो राजवंश था उसके संस्थापक गोपाल थे, पिछली वीडियो में मैंने बताया था। और फ्रेंड हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तापमान का मान केल्विन पैमाने पर कितना होता है, तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। और फ्रेंड केल्विन हम इसलिए ये भी क्वेश्चन आता है कि इनमें से किस टेम्परेचर यूनिट में डिग्री सेल्सियस नहीं लिखते, तो वो केल्विन में ही नहीं लिखते, ये चार ऑप्शन में पूछ लिया जाता है। तो केल्विन के ऊपर हमेशा डिग्री नहीं लगाते, ठीक है, बाकी सब में डिग्री लगाते हैं लेकिन केल्विन में कोई डिग्री नहीं लगती, ठीक है। अगला देख लेते हैं उन्नीसवां, रंगा स्वामी का फ्रेंड्स हॉकी से रिलेटेड है, याद रखिएगा। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ छियासी में स्वामी विवेकानंद ने की थी। और समझौता एक्सप्रेस अमृतसर लाहौर के बीच चलती है, ये ग्रुप डी ntpc में पूछे गए हैं, लीनियर क्वेश्चन है। दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? यूपी में स्थित है, यूपी के लखीमपुर जिले में स्थित है। वलनीकरण, वलनीकरण होता है फ्रेंड्स सल्फर के साथ गर्म करते हुए रबड़ के कठोरीकरण की प्रक्रिया वलनीकरण, ये पूछा गया है साइंस में। उप-, उपनिषद की जो रचना है वो उत्तर वैदिक काल में हुई थी। पच्चीसवां देख लेते हैं, अल्ट्रासाउंड तरंगों की जो आवृत्ति अभिलाक्षणिक तौर पर बीस हजार किलो हर्ट्ज से ऊपर होती है, ठीक है, याद रखिएगा। और संविधान के जो बयालीसवें संशोधन द्वारा शिक्षा विषय को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा का कार्यकाल कार्यालय कहाँ स्थित है? वो न्यूयॉर्क में स्थित है, याद रखिएगा, यूनाइटेड स्टेट में, ठीक है। अट्ठाईस में देख लेते हैं फ्रेंड, आधुनिक आवर्त सारणी में समूह की संख्या कितनी है? तो सोलह होती है। एक पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कीमतों का निर्धारण मांग एवं आपूर्ति द्वारा निर्धारण होता है। पारिस्थितिकी के अध्ययन में आधारभूत इकाई कौन सी होती है? वो सजीव इकाई होती है, याद रखिएगा। जलियांवाला कत्लेआम से अंग्रेज जनरल एडवर्ड हैरी डायर, जो जनरल डायर का पूरा नाम था, से संबंधित है जलियांवाला से। सैन्य शासन का व्यवहार प्रथम बार भारत में मराठों ने किया, ये पूछा जाता है। दिल्ली की जामा मस्जिद को शाहजहां ने बनवाया था। शिवाजी की ताजपोशी या सिंहासन कहाँ हुआ था सबसे पहले? वो रायगढ़ में हुआ था, याद रहे। ताजपोशी जो शिवाजी की हुई थी रायगढ़ में हुई थी। भारतीय वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से चालू होता है। सापेक्ष घनत्व की इकाई किसमें नापते हैं? ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर में नापते हैं।
और जो प्रताप शरावती कहाँ, शरावती नदी पर स्थित है, ठीक है, जो जोग प्रपात है, गलत लिख गया है, जोग प्रपात शरावती नदी पर स्थित है, याद रखिएगा। मनुस्मृति का मुख्य रूप से संबंध किससे है? वो सामाजिक व्यवस्था से है। मानव शरीर का भाग एड्रीनल प्रचलित तौर पर क्या कहलाता है? वो कहलाता है आदम का सेब या एडम्स एप्पल, ठीक है, याद रखिएगा। इकतालीसवां भूकंप तीव्रता मापने का यंत्र क्या कहलाता है? रिएक्टर स्केल कहलाता है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहाँ स्थित है? ये अमेरिका में स्थित है friend. Statue of Liberty France देश ने अमेरिका को गिफ्ट किया था, याद रखिएगा। और ऐसे ही स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ स्थित है ये पूछ लिया जाता है, तो ये गुजरात में स्थित है। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर वार्षिक सत्र में पारित हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में, याद रखिएगा। पंचतंत्र को किसने लिखा है? विष्णु शर्मा ने लिखा है। सामर झील को सॉल्ट लेक भी कहते हैं या नम झील भी कहते हैं, गलत लिख गया, सॉल्ट केक, सॉल्ट लेक कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इन्फ्लुएंजा क्या है फ्रेंड? एक वायरस जनित रोग है, विषाणु जनित रोग है, याद रखिएगा। एयरफोर्स वन जहाज किसके लिए है फ्रेंड? अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रेवल करते हैं एयरफोर्स वन जहाज में, ठीक है। बौद्ध धर्म का संदेश देने के लिए अशोक ने विदेशों में किसे भेजा था? वो संघमित्रा को भेजा था। राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ से लिया गया जो कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? सारनाथ। सारनाथ कहाँ स्थित है? वाराणसी में, याद रखिएगा। लोक नृत्य डांडिया कहाँ का है फ्रेंड? ये गुजरात राज्य से संबंधित है फ्रेंड। ये, ये तो थे हमारे कुछ RRB NTPC lecture 5 से एमसीक्यू एंड कुछ मिसलिनियस क्वेश्चन। आपको कैसे लगे? अगर फ्रेंड्स हम Telegram पे ग्रुप भी चला रहे हैं जिसमें आपको रेगुलर नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। अगर आप अभी तक वहां नहीं जुड़े हो तो आप डेस्क इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके वहां से लिंक क्लिक करके वहां आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे Facebook पेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं जहां आप रेगुलर करंट अफेयर प्राप्त कर सकते हैं, रेगुलर नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और साथ के साथ अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो या समझने में दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगली वीडियो के साथ मैं आपसे फिर एक बार रूबरू हूँगा। Thank you very much.